हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका win ias के यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग डिस्कस करेंगे सात जून को जो पेपर हुआ था world history का, उसके प्रश्नों को कैसे हम लोगों को अटेम्प्ट करना है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं थ्री मार्कर्स की। पहला थ्री मार्कर हम लोगों का है नक्षत्रों की गति या on the body of sorry on the revolutions of celestial bodies. तो यह पोलैंड के खगोल शास्त्री कॉपरनिकस की रचना है और इसमें सूर्य केंद्रित सिद्धांत को गणित के द्वारा सिद्ध किया गया है। सूर्य केंद्रित सिद्धांत से तात्पर्य है कि जिसमें सूर्य को ब्रह्मांड का या अपने सौर मंडल का केंद्र माना गया और इसको उन्होंने गणितीय थ्योरम के थ्रू सिद्ध किया हुआ है। तो ये लिखना था। दूसरा हम लोगों का प्रश्न था राबले। राबले, फ्रैंकवा राबले फ्रांस के विद्वान थे, साहित्यकार और पादरी भी थे और इनकी दो रचनाएं थीं, गरगंतुआ और पांताग्रुएल। तीसरा है लेटर दी कांसे। यह फ्रांस में एक प्रकार का वारंट था जो फ्रांस के राजा द्वारा हस्ताक्षरित होता था और इसके द्वारा किसी भी व्यक्ति को कभी भी गिरफ्तार किया जा सकता था। चौथा हम लोगों का प्रश्न है ज्यूरर और नॉन ज्यूरर। तो पहला पॉइंट ये कि फ्रांस में जिन पादरियों ने civil constitution of the clergy को स्वीकार किया वे ज्यूरर कहलाए, जिन्होंने इसे स्वीकार नहीं किया वे नॉन ज्यूरर कहलाए। और तीसरी बात हम लोग ये लिख सकते हैं कि जो civil constitution of the clergy था वह पादरियों के लिए एक नया संविधान था जिसके अंतर्गत चर्च को राज्य के अधीन कर दिया गया था। तो जिन्होंने उसे माना वह ज्यूरर और जिन्होंने उस संविधान को नहीं माना वे नॉन ज्यूरर कहलाए। हमारा अगला प्रश्न है जटलैंड का युद्ध। यह युद्ध प्रथम विश्व युद्ध के दौरान 1916 में जर्मनी और इंग्लैंड के बीच समंदर में लड़ा गया। इस युद्ध में दोनों पक्षों ने एक दूसरे को नुकसान पहुंचाया, लेकिन जर्मनी इस युद्ध के बाद इंग्लैंड से वापस कभी समंदर में नहीं बढ़ा और यहाँ एक तरह से इंग्लैंड की जो सुप्रीमेसी है वो लगभग सिद्ध हो गई थी। तो यह एक महत्वपूर्ण नौसैनिक युद्ध था जो जर्मनी और इंग्लैंड के बीच प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लड़ा गया। फिर हम लोगों का अगला प्रश्न है यू नौकाएं या यू बोट्स। ये एक प्रकार की नौ विकसित न्यूली डेवलप्ड पनडुब्बियाँ या सबमरीन्स थीं और इनका प्रयोग सबसे पहली बार जर्मनी ने प्रथम विश्व युद्ध में किया था और मित्र राष्ट्रों के व्यापारिक और यात्री जहाज़ों को डुबोया था। आगे चलकर द्वितीय विश्व युद्ध में भी उसने इसका प्रयोग किया। अगला जो हम लोगों का प्रश्न है वह है वर्साई की संधि पर जर्मनी की आपत्तियाँ। देखिए, वैसे तो जर्मनी के ऊपर जो शर्तें ला दी गई थी वो बड़ी अपमानजनक थी, लगभग सभी पे उसको आपत्ति थी, लेकिन जो दो महत्वपूर्ण हैं वो एक था पोलिश गलियारे पर आपत्ति। पोलिश गलियारा या डेंजिंग गलियारा वह क्षेत्र है जो पोलैंड को बाल्टिक सागर से जोड़ता है, है ना। और इसी गलियारे को लेकर के अगेन उन्नीस सौ उनतालीस में हिटलर ने पोलैंड पे आक्रमण किया था। तो ये पोलिश गलियारे को लेकर के हमेशा जर्मनी की आपत्ति रही। और दूसरा जो आत्मनिर्णय का सिद्धांत है, जिसके आधार पर युद्ध लड़ा गया था, वो सिद्धांत जर्मनी पर लागू नहीं किया गया था। इसको लेकर जर्मनी को आपत्ति थी। अगला जो हम लोगों का प्रश्न है वो है प्रथम विश्व युद्ध में बिग फोर। प्रथम विश्व युद्ध के बाद पेरिस शांति समझौता हुआ, जिसमें चार प्रमुख नेताओं ने मुख्य भूमिका निभाई और वो थे वुड्रो विल्सन अमेरिका के राष्ट्रपति, लॉयड जॉर्ज इंग्लैंड का प्रधानमंत्री और क्लेमेंसू फ्रांस के प्राइम मिनिस्टर, ऑरलैंडो इटली के प्राइम मिनिस्टर। इन चारों बड़े नेताओं को ही प्रथम विश्व युद्ध में बिग फोर का नाम दिया गया। तो यहाँ पे आपको दोनों चीज़ें लिखनी है, नाम और इनकी डेजिग्नेशन क्या थी। अगला जो हम लोग का प्रश्न है दैट इज़ रेड आर्मी या लाल सेना। रूसी क्रांति के दौरान बोल्शेविक नेता ट्रांस्की के नेतृत्व में रूस में गठित की गई थी और इसका उद्देश्य था श्वेत आतंक से निपटना। श्वेत आतंक कहा गया था कि जब जार के सपोर्ट के लिए उसके मित्र राष्ट्रों की सेनाओं ने आक्रमण किया बोल्शेविकों को दबाने के लिए, तो उसके उसे श्वेत आतंक कहा गया और उसके खिलाफ ये आर्मी गठित की गई थी ट्रांस्की के द्वारा। क्योंकि इनका झंडा लाल था, इन्हें इसीलिए लाल सेना या रेड आर्मी कहा जाता है। अगला हम लोगों का जो प्रश्न है वो है धुरी राष्ट्र। तो द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मनी, जापान और इटली को धुरी राष्ट्र कहा गया। ये साम्यवाद के विरोधी थे और इनका जो मेन मोटिव था वो था साम्राज्यवादी इच्छा। साम्राज्यवादी लिप्सा से तात्पर्य कि साम्राज्य को बढ़ाने की जो इच्छा थी इन तीनों ही राष्ट्रों में एक जैसी थी, इसीलिए तीनों एकजुट हो गए और इन्हें धुरी राष्ट्र कहा गया। इनको बर्लिन, रोम और टोक्यो धुरी भी कहा जाता था, जो तीन तीनों देशों की राजधानियां हैं। तो इस तरह से हम धुरी राष्ट्र को दो से तीन पॉइंट में लिख सकते हैं। इसके बाद हम लोग लेते हैं शॉर्ट आंसर टाइप, यानी लघुत्तरीय प्रश्नों को, जिनमें हमको लगभग हंड्रेड वर्ड्स में उत्तर लिखना होता है। तो पहला प्रश्न आपको पूछा गया था कि पुनर्जागरण काल में साहित्य की प्रगति पे टिप्पणी लिखिए या उसके बारे में वर्णन करिए। तो देखिए, साहित्य की प्रगति जो है उस पर साहित्य पे द्विपक्षीय प्रभाव पड़ा था। दो तरह के प्रभाव पड़े थे साहित्य में जो चेंज आया था पुनर्जागरण काल के दौरान। प्रथम पक्ष ये था, या पहला जो पहलू था वो ये था कि पुनर्जागरण से पहले जो साहित्य था वो धर्म से बंधा हुआ था। जितनी भी रचनाएं होती थी साहित्य की वो धर्म आधारित होती थी। लेकिन पुनर्जागरण काल में साहित्य धर्म के बंधनों से मुक्त हो गया। अब धार्मिक विषयों के स्थान पर मनुष्य के सुख दुख, सांसारिक चिंतन के बारे में लिखा जाने लगा। दूसरा, पहले आलोचनात्मक साहित्य नहीं लिखा जाता था। धार्मिक, और सांसारिक से बहुत दूर रहते थे लेखक। लेकिन यहाँ पे मनुष्य के सुख दुख, सांसारिक चिंतन के बारे में वो लिखने लगे। अब साहित्यिक आलोचना भी होने लगी। व्यक्तिवादी हो गया साहित्य, मानववादी हो गया। मानववादी से तात्पर्य है कि मनुष्य से जुड़े हुए जो पहलू हैं उनको लेखक लोग लिखने लग गए। तर्क और दर्शन को महत्व मिला। अब जो लिखे गए वो तर्क की बात की गई, दर्शन की बात की गई। पहले ये सब चीज़ें नहीं होती थी। प्रश्न पूछा जाने लगा। काव्य, महाकाव्य, यहाँ चाहे तो आप उल्लेख कर सकते हैं, दो तीन उदाहरण दे सकते हैं। काव्य, महाकाव्य, नाटक, निबंध में उत्कृष्ट रचनाएं की जाने लगी, तो इससे साहित्य की अलग-अलग विधाओं का विकास हुआ। इसका दूसरा पक्ष था जन भाषाओं का अत्यधिक विकास। पहले अधिकतर जो रचनाएं होती थी वो लैटिन भाषा में होती थी, लेकिन अब पुनर्जागरण काल में जो लोकल वर्नाकुलर लैंग्वेज थी, जिसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग बोलते थे और समझते थे, उसमें रचनाएं होने लगी। जैसे लैटिन की जगह पे इटालियन में, अंग्रेजी में, फ्रेंच में रचनाएं की गई। जैसे दांते ने अपनी कविता से, पेट्रार्क ने सोनेट से, बोकासियो ने अपनी हास्य कथाओं से लोगों को प्रेरित किया, मैकियावेली ने अपने राजनीतिक विचारों से इटली भाषा को समृद्ध किया। तो ये अलग-अलग विधाओं का देसी भाषा में विकास हुआ। तो ये दोनों पक्षों को हम लोगों को लिखना है उदाहरण के साथ। यहाँ पे शब्द अभी कम है, अगर इनका विस्तार करेंगे तो ये अपने आप सौ शब्द से ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन अपने को उससे ज़्यादा नहीं लिखना है इस बात का। चलिए अगला प्रश्न हमारा औद्योगिक क्रांति के राजनीतिक परिणाम। ध्यान रखिएगा, आपको राजनीतिक परिणाम पूछा जा रहा है। अक्सर आप लोग क्या करते हैं, पूछा कुछ भी जाए हम तो सारे पढ़ लिखेंगे जो जो हमको याद आ रहा, हम सामाजिक भी लिखेंगे, हम आर्थिक भी लिखेंगे। प्रश्न में पूछा गया है केवल राजनीतिक, तो अपने आप को फोकस रखिए राजनीतिक परिणाम के ऊपर ही। तो एक छोटा सा दो लाइन का डिस्क्रिप्शन दीजिए कि औद्योगिक क्रांति क्या थी और इसके जी इसका प्रभाव जीवन के सभी पहलुओं पे पड़ा। पूछा कौन सा गया है, राजनीतिक। तो लास्ट लाइन होगी कि राजनीतिक क्षेत्र में इसके व्यापक प्रभाव हुए जो निम्नलिखित हैं। जैसे पहला, नई राजनीतिक सामाजिक व्यवस्था का जन्म हुआ, यानी कि लोकतंत्र को बढ़ावा मिला। राज्य के कार्यों में वृद्धि हुई, अर्थात हैवी ब्यूरोक्रेसी की जरूरत पड़ी। जब उत्पादन बढ़ा, ट्रेड बढ़ा, बिजनेस बढ़ा, तो सरकार को के पास भी जिम्मेदारियां बढ़ गईं, लाइसेंसिंग सिस्टम की व्यवस्था आ गई, तो सरकार का जो ब्यूरोक्रेसी मॉडल था वो भी भारी भरकम होने लग गया। तीसरा प्रश्न, साम्राज्यवाद का विकास हुआ। बिल्कुल, साम्राज्यवाद से तात्पर्य है कि सबसे पहले हम लोग जानते हैं इंग्लैंड से शुरुआत हुई, तो इंग्लैंड को कच्चे माल के लिए उपनिवेशों की आवश्यकता हुई, क्योंकि कच्चा माल सारा कुछ इंग्लैंड में अवेलेबल नहीं था। तो इसके, इसके लिए उन्होंने, इसके लिए उन्होंने उपनिवेशों को साधन बनाया।
तो अधिक से अधिक कच्चे माल को प्राप्त करने के लिए देशों में एक होड़ सी मच गई कि हम ज़्यादा से ज़्यादा उपनिवेश बनाए जाएं। फिर एक पॉइंट हम लोग लिख सकते हैं, व्यक्तिवादी दृष्टिकोण को प्रधानता मिली, इंडिविजुअल दृष्टिकोण आ गया था अब तक। सामाजिक शोषण की शुरू हो गया, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन करना है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को काम करवाना पड़ेगा। तो जब शोषण शुरू हुआ तो उसके विरुद्ध अधिनियम भी बनाए गए। इसे मध्यम वर्ग द्वारा विकसित हुआ तो मध्यम वर्ग द्वारा अधिकारों के लिए संघर्ष चालू हो गया, ट्रेड यूनियंस आ गई। फिर उसके फलस्वरूप संवैधानिक सुधार किए गए। तो ये छः सात पॉइंट को हम लोग विस्तारपूर्वक लिखेंगे तो आराम से हंड्रेड वर्ड्स हो जाएंगे, बट मेन पॉइंट्स यही रहेंगे। अगला जो हम लोगों का प्रश्न है वो है दार्शनिक फ्रांस की क्रांति के प्रतिनिधि। एक प्रश्न ये पूछा गया था कि दार्शनिक फ्रांस की क्रांति के प्रतिनिधि थे, यानी रिप्रेजेंट कर रहे थे उसे वो। तो ये थोड़ा सा आप इसको समझना, समझ के लिखना होगा। एक विचार है ऐसा कि माना जाता है कि दार्शनिकों ने ही फ्रांस की क्रांति को, फ्रांस की क्रांति का प्रतिनिधित्व किया। तो ये माना जाता है कि ये माना जाता है कि फ्रांस की क्रांति से पहले फ्रांस में वैचारिक क्रांति शुरू हो चुकी थी। वैचारिक क्रांति का अर्थ है कि विचारों में एक नई विचारधाराओं ने जन्म ले लिया था, पुरातन विचारधाराओं का विरोध होने लग गया था और वहाँ ऐसे साहित्य की रचना हुई जिसके फलस्वरूप जो बुद्धि को तेज कर किया गया, पुरातन व्यवस्था के प्रति घृणा मन में भर गया लोगों के। लोग अब तर्क से बात करते थे, हर बात पे प्रश्न पूछते थे कि ऐसा क्यों होता है, उसको स्वीकार नहीं करते थे। तो एक तरह से ऐसा साहित्य पहले से वहाँ पे अवेलेबल हो चुका था, उपलब्ध हो चुका था, जिसकी वजह से वहाँ के लोगों के, के मन में एक वैचारिक क्रांति कहना चाहिए हो चल रही थी। अच्छा, साहित्य के माध्यम से राजनीतिक, धार्मिक और सामाजिक जो कुरीतियाँ थीं उन पर प्रहार किया गया, संस्थाओं की आलोचना की गई, नए नए रचनात्मक आदर्शों की बात की गई, जैसे मॉन्टेस्क्यू, वोल्टेयर, रूसो आदि विचारकों ने फ्रांस में क्रांति के लिए एक उचित वातावरण बना दिया। अब यहाँ पे इन तीनों लेखकों के बारे में थोड़ा थोड़ा आपको बताना है किसने क्या क्या किया। जैसे नेपोलियन का कथन है कि यदि रूसो नहीं होता तो क्रांति नहीं होती। ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट है जो इस कथन को सपोर्ट करता है कि दार्शनिक फ्रांस की क्रांति के प्रतिनिधि थे, यानी जो क्रांति थी वो दार्शनिकों के विचारों को ही बता रही थी, क्योंकि अधिकांश दार्शनिकों की डेथ हो चुकी थी, लेकिन उनके विचार जिंदा थे। हेजन नाम के इतिहासकार कहते हैं कि दार्शनिकों ने क्रांति को जन्म तो नहीं दिया, हाँ, लेकिन उन्होंने नेताओं को शिक्षित करके क्रांति के लिए प्रेरित किया। तो ये कहा जा सकता है कि दार्शनिकों ने एक उचित वातावरण तैयार किया था, एक वैचारिक क्रांति लाई जिसने फ्रांस की क्रांति को हवा दी, फ्रांस की क्रांति को विकसित किया और उसे आगे लेके गए, एक दिशा दी। तो इस तरह से दार्शनिक फ्रांस की क्रांति के प्रतिनिधि थे।
अगला जो हम लोगों का प्रश्न है वह है प्रथम विश्व युद्ध के परिणाम। तो यहाँ परिणाम को हम तीन भागों में सामान्यतः किसी भी चीज़ के परिणाम को तीन भागों में बट बांट के पढ़ते हैं। तो पहला लिख सकते हैं राजनीतिक परिणाम, जिसके अंतर्गत राजवंशों का अंत हो गया, नए राष्ट्रों का उदय हुआ, अधिनायक, अब यहाँ उदाहरण भी देते जाना है आपको, ध्यान रखिएगा। नवीन राष्ट्रों का उदय, अधिनायकवाद का विकास, हिटलर, मुसोलिनी, राष्ट्र संघ का गठन पेरिस शांति समझौते के बाद किया गया, जो बाद में हालांकि असफल रहा, और अमेरिका एक विश्व शक्ति के रूप में उभरना शुरू हो गया था। दूसरा हम लोग का हेडिंग हो सकता है कि आर्थिक परिणाम, इसके अंतर्गत जनधन की भारी हानि, युद्ध में ऋण में वृद्धि हो गई, सभी देशों ने खूब पैसा खर्च किया था युद्धों में। तीसरा, उद्योग धंधों को क्षति पहुंची, क्योंकि सारा का सारा जो पैसा था वो तो युद्ध में लगा दिया गया, तो युद्ध उद्योग धंधों में इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ तो उसको नुकसान हुआ। मुद्रा का प्रसार हुआ, खरीदारी के लिए फैला, श्रमिक आंदोलन हुए। तो ये हम इसके पांच वो देख सकते हैं। और एक पॉइंट और भी लिख सकते हैं, 1930 की मंदी भी कुछ हद तक इसके लिए उत्तरदायी थी। सामाजिक परिणाम, स्त्रियों की स्थिति में सुधार हुआ। वो कैसे? क्यों? क्योंकि स्त्रियों, जब पुरुष युद्ध में चले गए, अधिकांश लोग मारे गए और वो युद्ध में व्यस्त हो गए, तो बाकी कार्यों के लिए स्त्रियों को घर से बाहर निकलना पड़ा। तो इससे उनको घर की चार दीवारी से मुक्ति मिली एक तरह से, उनको शिक्षा लेनी पड़ी काम करने की, तो उनके अंदर एक खुलापन आया। दूसरा, प्रजाति श्रेष्ठता की भावना पर चोट हुई। ये एक कि भाई कोई भी रेस या कोई भी प्रजाति श्रेष्ठ होती है, ये ये इस इस युद्ध में इसको नकार दिया गया है ना। उसको ये नहीं कहा जा सकता, जैसे जर्मन्स अपने आप को बहुत श्रेष्ठ मानते थे, मानते थे कि जर्मन्स जो होते हैं श्रेष्ठ प्रजाति के होते हैं, लेकिन उनकी हार हुई, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये एक भावना जो थी कि पर्टिकुलर देश के लोग जो होते हैं वो श्रेष्ठ हैं, सुपीरियर हैं, उसको यहाँ पे चोट लगी। अल्पसंख्यकों की समस्या के समाधान का प्रयास किया गया, क्योंकि युद्ध के कारण बहुत सारे अल्पसंख्यक इधर से उधर हो रहे थे। फिर युद्ध विरोधी साहित्य का विकास हुआ, क्योंकि युद्ध में बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया था, इसलिए उसके विरोध में बहुत सारा साहित्य लिखा जाने लगा। वैज्ञानिक विकास को बढ़ावा मिला, क्यों? क्योंकि उसके बाद बहुत सारे साइंटिस्ट लैब्स स्थापित हुई, वैज्ञानिकों के लिए पैसा देशों ने दिया, खासतौर से अमेरिका और ब्रिटेन में, ताकि वो भविष्य के लिए अपने आप को तैयार कर सकें। शिक्षा का विकास अवरुद्ध हुआ। इस पॉइंट का तात्पर्य ये है, विज्ञान का विकास तो हुआ, लेकिन शिक्षा से तात्पर्य ये है कि उस समय युद्ध में टीचर्स तक को लगा दिया गया था। पढ़ाई लिखाई छोड़ करके दसवीं आठवीं पास जो भी लोग थे सब सेना में भर्ती कर लिया गया। तो हायर एजुकेशन के लिए जगह नहीं बनी, हायर एजुकेशन की तरफ कोई गया नहीं, टीचर्स की ड्यूटी लगा दी गई सप्लाई चेन मैनेजमेंट में। तो इस तरह से शिक्षा का विकास जो था वो अवरुद्ध हुआ। तो ये तीन हेडिंग्स के अंतर्गत हम इन पॉइंट्स का विस्तार कर सकते हैं।
अगला जो हम लोगों का प्रश्न था वो था लेनिन की नई आर्थिक नीति क्या थी। तो 1921 में इस नीति ने समाजवाद को एक व्यवहारिक रूप दिया था और इसकी विशेषताएं निम्नलिखित थी। उन विशेषताओं को आपको लिखना है जो इस तरह से कि भूमि पर किसानों को स्वामित्व दे दिया और कर के रूप में सरकार ने अनाज की एक निश्चित मात्रा लेना स्वीकार किया। 20 से कम श्रमिक वाले उद्योगों को, यहाँ काम लिखा ठीक कर लीजिएगा, 20 से कम श्रमिक वाले उद्योगों को व्यक्तिगत स्वामित्व में रखा गया, यानी कि उसको प्राइवेट कर दिया गया। विदेशी पूंजी सीमित मात्रा में आमंत्रित की गई, यानी स्वीकार की गई। विदेशी व्यापार राज्य के अधिकार में, लेकिन व्यक्तिगत व्यवसाय को छूट मिली। ये कहा गया कि विदेशी जो व्यापार होगा यानी फॉरेन ट्रेड वो गवर्नमेंट देखेगी, लेकिन जो व्यक्तिगत व्यवसाय है वो प्राइवेट कर दिया गया। तो एक तरह से मिक्स्ड स्ट्रक्चर देखने को मिलता है, मिश्रित अर्थव्यवस्था देखने को मिलती है। अनिवार्य रूप से जो श्रम की प्रथा थी उसको बंद कर दी गई। श्रमिकों को मजदूरी के रूप में मुद्रा दी जाने लगी, यानी कि नगद वेतन दिया जाने लगा। विभिन्न स्तरों पर बैंक खोले गए ताकि फाइनेंसिंग की जा सके। तो इस तरह हम लोग कह सकते हैं कि शुद्ध समाजवाद की जगह एक मिश्रित अर्थव्यवस्था स्थापित हुई और लाभ की प्रवृत्ति जो पूंजीवाद का मूल है वो पूरी तरह से समाप्त नहीं हो पाया, वो यहाँ भी बना रहा। फिर हम लोगों का आखिरी प्रश्न था, द्वितीय विश्व युद्ध के मौलिक कारण क्या थे। तो एक छोटा सा इंट्रोडक्शन लिखना, आप इसको जैसे भी लिखना चाहें, कि पेरिस शांति सम्मेलन के 20 साल बाद मानवता को एक विध्वंसकारी युद्ध का पुनः सामना करना पड़ा, जिसे हम द्वितीय विश्व युद्ध के नाम से जानते हैं, और इसके लिए निम्न कारणों को मूलतः उत्तरदायी माना जाता है। एक तो वर्साई की जो संधि थी वो अपमानजनक थी, तो इसके दो या तीन ऐसे पॉइंट जो कि अपमानजनक लगे, जैसे कि पोलिश गलियारा, आत्मनिर्णय के सिद्धांत को जर्मनी के लिए नहीं लागू किया गया। तो दो से तीन पॉइंट ताकि इस बात को हम क्लैरिफाई कर पाएँ कि किस तरह से वो अपमानजनक थी। तानाशाहों का उदय हुआ, हिटलर का उदय, मुसोलिनी का उदय, ये बताना है। तीसरा पॉइंट, राष्ट्र संघ की विफलता। पेरिस शांति समझौते के बाद जो राष्ट्र संघ स्थापित किया गया था, आपको ये बताना है किस प्रकार वो असफल रहा, किस प्रकार वह जर्मनी को कंट्रोल नहीं कर पाया और अंततः युद्ध हुआ। फ्रांस के भयपूर्ण प्रतिशोधात्मक व्यवहार, कि फ्रांस के भय का क्या कारण था, वो क्यों बदला लेना चाहता था। फिर ब्रिटेन की तुष्टीकरण की नीति क्या थी, किस तरह से पैसिफाई कर रहा था। फिर अनियंत्रित शस्त्रों की होड़, हथियारों का जो होड़ चालू हुई, जिसको हम बोलते हैं आर्मामेंट, जो स्टार्ट हुआ, वो ख़त्म नहीं, आज तक ख़त्म नहीं हो पाया एक्चुअली। तो उस पर नियंत्रण नहीं लगा पाया, ये लगा पाई दुनिया। वो लगातार कंटिन्यूअस हथियार बनते गए, नए नए डेवलप्ड हथियार लाए गए, और जब हथियार आएंगे तो सीधी सी बात है कभी ना कभी उनका प्रयोग जरूर किया जाएगा। 1930 का आर्थिक संकट, सामान्यतः हम लोग देखते हैं कि जब भी आर्थिक संकट आता है तो सरकारें उस कुछ न कुछ इस तरह के युद्ध की तरफ चली जाती हैं। जैसे अभी भी अगर वर्तमान में देखें तो चीन के साथ जो हम लोगों का बना हुआ, चीन अमेरिका की जो अभी चल रही है कि ऐसा लग रहा है जैसे युद्ध हो जाएगा। तो ये एक सामान्य सी घटना है कि जब भी आर्थिक संकट आता है तो इतिहास में देखा गया है कि कोई ना कोई युद्ध की जरूर होता है। तो, तो 1930 का जो आर्थिक संकट था वो भी द्वितीय विश्व युद्ध के लिए कारण था और इसका सबसे ज़्यादा जो तात्कालिक इमीडिएट कॉज था वो था जर्मनी का पोलैंड पर आक्रमण, जो जर्मनी ने सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में किया। तो इन आठ पॉइंट्स को आपको थोड़ा-थोड़ा विस्तार करना है और लास्ट में कंक्लूजन देना है कि उपरोक्त सभी कारणों के फलस्वरूप द्वितीय विश्व युद्ध हुआ। तो पॉइंट्स को ध्यान रखिए, बाकी आप अगर ने पढ़ा है तो उसको जस्टिफाई करने के लिए आप दो दो तीन तीन पॉइंट लिखें और लिखने का अभ्यास करते रहें ताकि गलती ना हो फाइनल एग्जाम में। धन्यवाद। किसी तरह का कोई कन्फ्यूजन हो तो आप हमें बता सकते हैं। Thank you.